चलिए जय हिंद सभी को। तो आज हम बताने वाले हैं आपका टेंस में थर्ड वीडियो, ठीक है ना। दो वीडियो आपका प्रेजेंट का और पास्ट का मैंने ऑलरेडी बता चुका है एंड I hope कि उसमें आपका जो कमेंट आया है एकदम पॉजिटिव आया है। और ये थर्ड वीडियो होने वाला है, ठीक है। और यहाँ हम लोग समझने वाले हैं Future Tense में सबसे पहले फ्यूचर इंडेफिनिट, ठीक है ना, फ्यूचर इंडेफिनिट के बारे में आपको हम बता दें कि फ्यूचर इंडेफिनिट टेंस आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से ना my dear student बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, इसलिए इसको थोड़ा सा समझने का कोशिश करिएगा, क्योंकि जो चीज आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से बढ़िया है, ठीक है, तो उसको तो भाई समझना तो पड़ेगा ना। देखिए फ्यूचर नाम से ही पता चल जाता है, ठीक है। दूसरा बात कि अगर बात करें फ्यूचर इंडेफिनिट तो इसका स्ट्रक्चर क्या हो जाता है, सीधा हम लोग मुद्दे का बात करेंगे, ऐसे फालतू बकवास नहीं करेंगे। सब्जेक्ट के बाद आपका शैल और विल होता है, उसके बाद आपका देखिए वर्ब वन होता है, ठीक है ना, shall will plus verb one plus object होता है, ठीक। जनरली जब आप पहले पढ़े होंगे तो आपको मालूम होगा कि आई और वी के साथ शैल होता है, बात तो सही है, और बाकी सबके साथ विल होता है, बट इन मॉडर्न इंग्लिश आप किसी भी सब्जेक्ट के साथ विल का यूज कर सकते हो, नो डाउट, ठीक है ना, ठीक है, ओके। अगर शैल नहीं दिया हुआ है it means आप किसी के साथ भी, आई के साथ विल भी सही है, आई के साथ शैल भी सही है, लेकिन दोनों दिया रहेगा तो उस कंडीशन में तो हम शैल का ही यूज करेंगे, बट नहीं दिया हुआ है तो we definitely use will in place of shall. कोई मतलब ऐसा नहीं कि शैल देगा ही तभी हमारा सेंटेंस सही होगा, आपको ये एक इंफॉर्मेशन हम बता दिए, ठीक है। जैसे होता क्या है ना कि सेंटेंस में जब आपका मान लीजिए टुमारो दिया रहे, अब टुमारो में क्यों सर फ्यूचर होता है, तो आप पहले ही जानते हो कि टुमारो का तो मतलब ही होता है आने वाला कल, ठीक है। टुमारो हो गया या आपका नेक्स्ट डे हो गया, नहीं समझे, आपका नेक्स्ट डे हो गया, नेक्स्ट आवर हो गया, नेक्स्ट आवर हो गया, आपका नेक्स्ट मंथ हो गया। तो ये सब यदि रहता है ना my dear student, तो ऐसी कंडीशन में हमारा टेंस होना चाहिए फ्यूचर इंडेफिनिट। और फ्यूचर इंडेफिनिट का मतलब क्या होता है, shall will plus verb one, okay, shall will के बाद आपका वर्ब वन होता है। चलिए इतना समझ लीजिए। आइए एग्जाम्पल हम लोग करते हैं। जैसे हम बोले I blank there next day, ऐसे अगर देता है क्वेश्चन, ठीक है। अगर मान लीजिए ऑप्शन में है शैल गोज, बी ऑप्शन में है शैल गो, सी ऑप्शन में है मान लीजिए गोइंग, कुछ कुछ ऐसे ही दे देता है ऑप्शन में, कोई दिक्कत नहीं है। और डी में हमारा है मान लीजिए नॉट, तो आसानी से हम लोग क्या कर लेंगे, शैल गो कर लेंगे। अगर शैल गो नहीं दिया हुआ है, अब मान लीजिए दे देगा आपका विल गो और शैल गो नहीं भी रहेगा, उस कंडीशन में भी हमारा विल गो आंसर बिल्कुल सही है, ठीक है। एक बार एग्जाम में क्या दिया हुआ था थोड़ा सा समझने का कोशिश करेंगे हम लोग, इतना तो क्लियर हो गया होगा, किसी को इसमें डाउट होगा नहीं, ठीक है ना, इसमें किसी को भी मतलब डाउट होना नहीं चाहिए, ठीक है। इससे आगे हम लोग थोड़ा सा बढ़ लेते हैं। एक बार सेंटेंस में क्या दिया हुआ था जानते हैं, बड़ी अच्छा क्वेश्चन दे दिया था कि इस मोस्टली स्टूडेंट उसमें कंफ्यूज हो गए थे। जानते हैं कैसा क्वेश्चन था, देखिएगा जरा। क्वेश्चन ये था, श्याम ब्लैंक 20 नेक्स्ट मंथ, ऐसा ही करके क्वेश्चन था हमारा, नेक्स्ट मंथ। अब देखिए ऑप्शन क्या दिया हुआ था, श्याम, अब देखिए विल दिया था, बी में शैल दिया था, सी में विल बी दिया था, और डी में हमारा मान लीजिए, ओह, फिर से क्वेश्चन हम लिख रहे हैं, श्याम ब्लैंक 20 नेक्स्ट मंथ, ठीक है ना। अब ऑप्शन दिया हुआ था शैल, विल, शैल बी, ठीक है ना, और एक विल भी दिया हुआ था। तो श्याम है यहां, तो आप ही बताइए कि केवल क्या विल देने से हमारा आंसर सही होगा? नहीं, क्योंकि आप जानते हो कि विल हमारा मॉडल वर्ब है और मॉडल वर्ब के बाद आता है वर्ब वन, इसलिए इसका सही आंसर होना चाहिए will be. Shyam will be twenty, twenty next month या नेक्स्ट ईयर जो भी है। तो ऐसे कंडीशन में आपको देखना रहता है कि हमारा मॉडल वर्ब के बाद वर्ब वन है कि नहीं है, ठीक है ना। ऐसे कंडीशन में आई होप कि आपको कोई बहुत ज्यादा तकलीफ नहीं होना चाहिए, आसानी से चीजों को क्या कर पाइएगा, सीख पाइएगा, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। अच्छा जी, इसमें जो मेन आता है प्रॉब्लम वो आता है हमारा कंडीशनल, वो हमारा आता है कंडीशनल सेंटेंस, ठीक है। हमारा आता है क्या जी, कंडीशनल सेंटेंस आता है। सुनिएगा, कंडीशनल सेंटेंस में होता क्या है ना, कंडीशनल का मतलब क्या होता है, शर्त सूचक वाक्य होता है, ठीक है, शर्त सूचक वाक्य। अब कंडीशनल, कंडीशन का मतलब ही होता है दो शर्त। सुनिएगा एकदम ध्यान से सुनिएगा माय डियर स्टूडेंट। कंडीशनल का मतलब होता है शर्त सूचक। जैसे यदि आप आओगे तो मैं जाऊंगा, यदि तुम हार्ड वर्क करोगे, कड़ी मेहनत करोगे तो तुम्हें सफलता मिलेगी। तो ये कंडीशन है कि आप हार्ड वर्क करोगे तभी आप सफल होगे, सफलता मिलेगी, ठीक है ना। तो इसमें दो दो क्लॉज होते हैं, बहुत ही आसान तरीका से आपको हम बताते हैं, बहुत इजी वे में बता देते हैं, सुनिएगा। तो जिस क्लॉज में मान लीजिए हम यहां लिखते हैं एक क्लॉज वन, ठीक है, यहां एक लिखते हैं क्लॉज टू, ठीक है, क्लॉज वन और क्लॉज टू। अब यहां क्या हम बताने वाले हैं, यदि क्लॉज वन में मान लेते हैं कि कंडीशनल वर्ड यूज हो। अब ये सर ये कंडीशनल वर्ड क्या होता है, कंडीशनल वर्ड का मतलब शर्त सूचक, जैसे if use किया गया हो, ठीक है ना, एज सून एज यूज किया गया हो, ज्यों ही as soon as, unless use किया गया हो, अनटिल यूज किया गया हो, ठीक है, अच्छा जी, बिफोर यूज किया गया हो, यहां भी बिफोर होता है, आफ्टर यूज किया गया हो, तो ये कंडीशनल वर्ड है माय डियर स्टूडेंट, ठीक है। अनलेस, अनटिल, if, when, ये सब कंडीशनल वर्ड है। और जिसके साथ भी ये कंडीशनल वर्ड यूज होगा ना, जिसके साथ भी ये कंडीशनल वर्ड यूज होगा उसके साथ हम यूज करेंगे प्रेजेंट इंडेफिनिट। क्या यूज करेंगे जी? Present indefinite. और जिसके साथ मान लीजिए क्लॉज टू में कंडीशनल नहीं है उसके साथ यूज करेंगे हम लोग फ्यूचर इंडेफिनिट। क्या यूज करेंगे जी? फ्यूचर इंडेफिनिट, ठीक है ना। मतलब जिस क्लॉज के साथ आपका ये कंडीशनल वर्ड यूज किया गया हो प्रेजेंट इंडेफिनिट, प्रेजेंट इंडेफिनिट का मतलब सब्जेक्ट प्लस वर्ब वन या वर्ब फाइव प्लस ऑब्जेक्ट, और जिसके साथ यूज नहीं हो फ्यूचर इंडेफिनिट, जो अभी हम लोग समझे हैं, सब्जेक्ट प्लस शैल या will plus verb one plus object, ठीक है ना, ये यूज किया जाता है, कोई परेशानी नहीं होना चाहिए, ठीक है, इतना में कोई परेशानी नहीं होना चाहिए। एक बार इसका आप लोग स्क्रीनशॉट ले लो, ठीक है, इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा। चलिए, जैसे हम एक क्वेश्चन लिख रहे हैं, if you will come I shall go. एक सिंपल सा क्वेश्चन है बाबू, एक सिंपल सा क्वेश्चन है, I shall go. तो एक बार आप सभी बताइए, कंडीशनल वर्ड हमारा पहला क्लॉज के साथ है या दूसरा क्लॉज के साथ? तो देखकर यहां एकदम आसानी से आप समझ सकते हो कि नहीं सर, आप तो यहां इफ दिए हो, कहने का अर्थ है कि इसके साथ है, यानी जिसके साथ आपका कंडीशनल वर्ड हो वो हमारा सेंटेंस होना चाहिए किसमें, प्रेजेंट इंडेफिनिट में। यानी यहां पर my dear student will का यूज नहीं करेंगे। तो हो सकता है कि कभी इधर भी कंडीशनल, अच्छा क्या हम लोग ऐसे लिखना क्या हमारा गलत है? देखिए तो I shall go if you will come, तो बहुत सेंटेंस आर एब्सोल्युटली राइट। अब जिसके साथ कंडीशनल है उसको हम लोग प्रेजेंट इंडेफिनिट में यूज करेंगे, कोई दिक्कत नहीं है। कहां दिक्कत है? अब मान लो, ठीक है, कि हम एक सेंटेंस देते हैं आपको बनाकर कमेंट करने के लिए, when you will work hard you will get success. अब इसमें सभी को कमेंट करना है कि कहां पर गलती दिया हुआ है, ठीक है ना। हम बोले unless you work hard you will not get success. जिसके साथ कंडीशनल वर्ड आ जाए प्रेजेंट इंडेफिनिट, जिसके साथ कंडीशनल वर्ड नहीं आए हमारा फ्यूचर इंडेफिनिट। तो ये पार्ट में भी को-, मतलब देता है फिल इन द ब्लैंक्स। यहां अगर कंडीशनल वाला प्रेजेंट इंडेफिनिट देगा, इसमें दे देगा फिल इन द ब्लैंक, तो शैल विल कर देंगे, क्या कोई दिक्कत? तो आसान है, कोई दिक्कत नहीं है। I hope कि एकदम क्लियर हो गया होगा इतना तक, कहीं से भी दिक्कत नहीं होना चाहिए। अच्छा जी, अब हम लोग इसका निगेटिव तो आप लिख-, लिखिए लीजिएगा, कोई प्रॉब्लम नहीं होगा, लिख ही लीजिएगा। अच्छा, एक इंट्रोगेटिव में याद रखिएगा, इंट्रोगेटिव सेंटेंस में थोड़ा सा आपको याद रखना होगा, कौन सा बात समझिएगा इंट्रोगेटिव में, कि आई और वी के साथ अगर सेंटेंस इंट्रोगेटिव है तो आई और वी के साथ केवल और केवल, केवल और केवल will, sorry शैल का ही यूज होगा। मतलब ये हम आपसे कुछ देर पहले बताए हैं कि आप किसी भी सब्जेक्ट के साथ मतलब विल का यूज कर सकते हो, लेकिन अगर बात हमारा इंट्रोगेटिव सेंटेंस का होगा तो इसके साथ केवल और केवल विल का यूज करेंगे। कब? जब सेंटेंस में सब्जेक्ट के रूप में, ठीक है, मान लीजिए आई और वी आएगा तब। जैसे हम बोल दिए विल आई गो देयर, गलत, शैल आई गो देयर, लेकिन हम बोले I will go there, क्या सही है? बिल्कुल सही है। मतलब अफर्मेटिव में सब सब्जेक्ट के साथ र-, लगेगा क्या? विल, ठीक है, लेकिन इंट्रोगेटिव में आई और वी के साथ लगता है शैल। ये ग्रामर का बाबू कहना है, ठीक है ना।
अब आते हैं हम लोग सीधा फ्यूचर कंटिन्यूअस पर, उसमें कुछ नहीं है। फ्यूचर तो कंटिन्यूअस में हमारा कुछ है ही नहीं, वो बस एक समझिए बहुत रेयर क्वेश्चन इससे पूछता है। Future continuous, future continuous tense में कुछ होता ही नहीं है, बस इसका एक मतलब ऐसा काम जो फ्यूचर में क्या हो, कंटिन्यू हो। जैसे इसका देख लेते हैं क्या होता है स्ट्रक्चर, सब्जेक्ट शैल और will plus be plus verb four plus object, ठीक है ना। Subject plus shall will plus be plus verb four plus object. मतलब इसमें आपको चूंकि कंटिन्यूअस है तो बी के बाद आपका वर्ब फोर लगेगा, कंटिन्यूअस है इसलिए बी के बाद हमारा वर्ब फोर लगेगा, इतना याद रखना आप लोग, ठीक है ना। अब यहां समझना है, क्वेश्चन देगा, जैसे मान लीजिए आइडेंटिफिकेशन के लिए अगर हम बात बोले तो दे देता है नाउ एट दिस मोमेंट। अरे सर ये तो कंटिन्यूअस में आप लिखाए हैं, अब आपका क्वेश्चन हो सकता है, लेकिन इसके बाद देगा आपका time, now at this time के बाद आपका देगा टाइम, जैसे नाउ, ठीक है ना, टुमारो। आ रहा बात समझ में? नाउ टुमारो मतलब क्या, कल इस समय, नाउ ओके, या at this time next year, मतलब अगले साल इस समय, मतलब कंटिन्यू तो होगा लेकिन कहां, फ्यूचर कंटिन्यूअस। जैसे हम बोले, देखिएगा हम एक सेंटेंस बोले at this time tomorrow, at this time tomorrow I blank, ठीक है। अब देखिएगा ऑप्शन है shall work, B shall be working, ठीक है ना, सी है आपका शैल बीन वर्क, कुछ भी कुछ भी, और डी मान लीजिए हम देते हैं नॉट। तो यहां दिखाई दे रखा है एट दिस टाइम टुमारो, मतलब कल इस समय, इस क्षण, मतलब इस क्षण लेकिन कब, कल, यानी हमारा होना चाहिए फ्यूचर कंटिन्यूअस। अब जब फ्यूचर कंटिन्यूअस होगा तो आप देख सकते हो क्या हो जाएगा, शैल बी वर्किंग, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं होना चाहिए, कोई परेशानी नहीं होना चाहिए किसी भी स्टूडेंट को, आई होप, ठीक है ना, कोई भी दिक्कत कोई भी परेशानी नहीं होना चाहिए। अब इसका निगेटिव आप लोग तो लिख ही लीजिएगा, subject shall will plus not के बाद बी वर्ब फोर, मतलब इसमें यही एक कंडीशन पूछा जाता है, अब और ज्यादा नहीं। और आगे यदि मान लीजिए ऐसा दे देगा, ठीक है ना, ही विल बी, अब विल बी जब लग गया है तो क्या वर्ब फोर आ जाएगा, ठीक है। आगे बढ़ चलते हैं।
फ्यूचर परफेक्ट, अब फ्यूचर परफेक्ट क्या कहता है my dear student? Future perfect कहता क्या है? फ्यूचर परफेक्ट टेंस मतलब ऐसा कोई भी, <coughs> सुनिएगा, ऐसा कोई भी मतलब वर्क एक्शन जो फ्यूचर में हमारा क्या होगा, कंप्लीट होगा, जो फ्यूचर में हमारा क्या होगा, कंप्लीट होगा, उसे फ्यूचर परफेक्ट कहा जाता है। इसका स्ट्रक्चर होता है, देख लीजिए, सब्जेक्ट, ठीक है ना, शैल या will plus have plus verb three plus object, ठीक है, इतना समझ लो, इतना समझ लो, इतना समझ लो, ठीक है, इतना समझ लो। Subject shall will have plus verb three. अब यहां ऐसा कोई भी एक्शन जब फ्यूचर में क्या होगा, परफेक्ट होगा, कहने का अर्थ यही है। देखिए अब एक यहां आइडेंटिफिकेशन याद रखिएगा, सेंटेंस में दे दिया जाता है बाय दिस टाइम। क्या दिया जाता है? बाय दिस टाइम। मतलब बाय दिस टाइम कहने का मतलब इस समय, by this time next year, next month, tomorrow, ऐसा कुछ करके देगा। और वैसे कंडीशन में आपका जो टेंस यूज होगा वो हमारा होना चाहिए फ्यूचर परफेक्ट। क्या होना चाहिए जी? Future perfect. क्यों सर? क्योंकि बाय दिस टाइम हम बोले कि मैं अगले साल इस समय तक नौकरी ले चुकूंगा, ठीक है। तो कहने का अर्थ है कि कोई फ्यूचर का ऐसा एक्शन जो आपको लग रहा है कि वो क्या हो जाएगा, कंप्लीट हो जाएगा, वैसे कंडीशन के लिए हम लोग क्या करते हैं, फ्यूचर परफेक्ट का यूज करते हैं। जैसे आप बोले कि सर जानते हैं अगले साल हम लोग जो 2024 में देने वाले एग्जाम, अगले साल इस समय तक हम लोग इंटरमीडिएट पास कर चुकेंगे, यानी आप बोलेंगे हम लोग वी, ठीक है, we shall have, okay, we shall have passed intermediate by this time next year, ठीक है ना। तो इसमें कोई दिक्कत कोई परेशानी नहीं होना चाहिए, ठीक है। एक कन-, एक आपका होमवर्क हम देते हैं जो आपको बताना है, ठीक है। हम मान लीजिए बोले कि अगले साल मेरा भाई, ठीक है, एसएससी में सिलेक्ट हो चुक, इस समय तक, सुनिए फिर से, अगले साल इस समय तक मेरा भाई एसएससी में सिलेक्ट हो चुकेगा। आपको ट्रांसलेट बनाकर, ठीक है, कमेंट करना है। जैसे एक दो एग्जांपल देख ही लीजिए, नहीं तो आप बोलिएगा सर ये समझे में नहीं आया <laughs> क्योंकि आप लोग तेज है ना। बाय दिस टाइम, Next day, next day I blank my work, my work. अब आपको बताना है, ठीक है, ऑप्शन क्या क्या है सुन लीजिए। ऑप्शन ए मान लीजिए हम बोले शैल कंप्लीट, बी में बोले, ठीक है, शैल हैव कंप्लीटेड, तो क्या हो जाएगा, by this time next day I shall have completed my work. मतलब कल, ठीक है, या अगले दिन इस समय तक मैं अपना काम या मैं काम पूरा कर चुकूंगा। ठीक है, उम्मीद है कि आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा। ठीक है, यही हमारा एक कंडीशन होता है। या शैल हैव दिया हुआ है तो आगे वर्ब थ्री हो जाएगा, विल हैव दिया हुआ है तो। अब हम लोग आते हैं future perfect, future perfect continuous tense, future perfect continuous tense. ठीक है, अब फ्यूचर परफेक्ट कंटिन्यूअस टेंस क्या होता है जी, मतलब एक बात समझिए कि ऐसा फ्यूचर में कोई टाइम वगैरह दिया हुआ रहेगा, ठीक है, जो फ्यूचर में होगा। जैसे आप बोले कि मैं 2030 से वहां रह रहूंगा, मतलब ऐसा नहीं होता है कि वहां रह, रह रहूंगा, कहने का मतलब 2030 फ्यूचर का टाइम भी दिया रहेगा। इसका स्ट्रक्चर थोड़ा सा आपको बस याद रखना है, इससे न के बराबर क्वेश्चन पूछता है। Subject shall will plus have plus been plus verb four plus object for या फ्रॉम प्लस टाइम। ठीक है, subject shall will have been plus verb four plus, मान लीजिए ऑब्जेक्ट फॉर या ऑब्जेक्ट फ्रॉम का है, सिंस नहीं, सिंस के जगह पर हम लोग फ्रॉम का यूज करेंगे। ठीक है, बस स्ट्रक्चर आप लोग याद रखिएगा, इसमें बस कुछ है नहीं। जैसे मान लीजिए हम बोले my brother okay will have been living there blank 2030, ठीक है, तो उसमें क्या हो जाएगा, फ्रॉम का यूज हो जाएगा। और जहां जहां फॉर करते थे वहां वहां फॉर का यूज कर देंगे। तो आई होप कि यहां तक में कोई आपको परेशानी नहीं होगा। ठीक है, उम्मीद करते हैं आपको एक काम करना है, कमेंट बाबू जरूर करिए, कमेंट आप लोग, आप क्योंकि आपका कमेंट ही हमारा मोटिवेशंस है, हमारे एनर्जी को बूस्टअप करता है। ठीक है, मिलते हैं अगले वीडियो में वॉइस के साथ। तीनों वीडियो आप लोग देख लीजिएगा, ये थर्ड वीडियो है, पहला हम प्रेजेंट पूरा पढ़ाए हैं, दूसरा हम पास्ट और तीसरा में फ्यूचर। चलिए, जय हिंद।